आदेश, जय श्री महाकाल, जय माँ कामाख्या। हम गुरु कराल रुद्र तारा कौलाचार्य महाराज आप सभी का पुनः स्वागत करते हैं हमारे इस YouTube channel Mahatantra Gyan 2020 के अंदर। महाभगवती कामरूपिणी कामाख्या माता आप सभी का कल्याण करे, आप सभी को हष्ट पुष्ट रखे, आप सभी की काया को निरोग रखे और आप सभी के परिवार के अंदर सुख, समृद्धि, ज्ञान, विज्ञान, कला, ऐश्वर्य के भंडार भराए रखे। कौलाचार्य मार्ग का या शक्ति मार्ग का एक बहुत ही गोपनीय और बहुत ही अचूक मार्ग है, जिसको बोला जाता है क्रिया योग मार्ग। जिस मार्ग के बारे में आज तक संसार को अधिक पता नहीं है, संसार इस मार्ग को सदैव ही हीन भावना या मलिन भावना के दृष्टिकोण से देखता आया है। मलिन इसलिए हम यहाँ बोल रहे हैं क्योंकि इसका जो भाग है, भाव है वो क्रियात्मक शक्ति के साथ जुड़ा हुआ है, अर्थात जो कि भावनात्मक शक्ति से परे हट करके क्रियात्मक शक्ति से ज्यादा जो है अपना समायोजन करता है, जिसमें क्रिया के माध्यम से उस माँ पराम्बिम शक्ति, माँ भगवती भद्रकाली एवं माँ भगवती कामाख्या देवी की कृपा को प्राप्त करने का मार्ग खोजा जाता है, जिसको क्रियात्मक मार्ग या क्रिया योग मार्ग बोला जाता है। कौलाचार्य संप्रदाय और वाम मार्ग के अंदर सदैव से ही क्रिया योग मार्ग को विकृत दृष्टि से देखे जाने का कारण यह है क्योंकि इसमें स्त्री और पुरुष का जो स्वरूप है वह संसारिक कामुकता के जो है स्वरूप को प्रदर्शित करता है, अर्थात कामरति और काम तंत्र को परिभाषित करता है, जिस कारण यहाँ पर क्रियात्मक जो है कर्म को जो है संसार अच्छा नहीं समझता, जिसके कारण क्रियात्मक शक्ति को थोड़ा मलिन भावना से देखा जाता है क्रिया योग के द्वारा। अब हम बताते हैं कि क्रिया योग होता क्या है, किस प्रकार से क्रिया योग किया जाता है या क्रिया योग में संभोग से समाधि तक की अवस्था में किस प्रकार से पहुंचा जाता है। क्या यह प्रत्येक व्यक्ति के लिए अनिवार्य है या प्रत्येक तंत्र साधक के लिए इस क्षेत्र को जानना अनिवार्य है या फिर प्रत्येक के लिए यह अनिवार्य है या नहीं है, इसके बारे में आज पूर्ण बखान करते हैं। देखिए, क्रिया योग दो प्रकार से चलता है, पहला क्रिया, दूसरा समाधि। क्रिया वो चीज है जिसके माध्यम से आप कोई कर्म न करके शक्ति को प्राप्त करने का मार्ग खोजते हैं, उसे क्रिया बोला जाता है। समाधि वो है जिसके अंदर आप क्रिया को पूर्ण करके समाधि को की अवस्था में पहुंच जाते हैं। वैसे भी सदैव से ही हमारे जो है तंत्र साधना में या शक्त साधना में दो प्रकार के साधुओं को विशेष बोला जाता है, एक तो कालंबर, दूसरा दिगंबर। कालंबर साधु वो होते हैं जो काले वस्त्र धारण करते हैं और इसके सिवा कोई विशेष वस्त्र उनका नहीं होता है। काले वस्त्र ही वह विशेष रूप में धारण करते हैं। काले वस्त्रों का प्रयोग करके ही वह उनकी पहचान एक सिंबलाइज होता है कि यह जो साधक है यदि काले वस्त्र धारण कर रहा है तो यह तंत्र के विशेष विषयों को जानता है, तंत्र की विशेष साधनाओं को, विशेष पद्धति को संजोए रखने का इसने जो है भार अपने जो है कंधों के ऊपर संभाला है, या फिर तंत्र साधना की असीम गुप्त सिद्धियों के बारे में यह ज्ञान रखता है। तो इसलिए यह कालंबर जो है रूप धारण किए हैं। याद रखिए कि वो साधक दो प्रकार के होते हैं जो क्रिया योग करते हैं। दूसरा होते हैं दिगंबर साधक। दिगंबर साधक वो होते हैं जो वस्त्रहीन होते हैं, अर्थात जिसके अंदर मान, सम्मान, इच्छा, भय, तृप्ति, इन सब का कोई विशेष भावार्थ नहीं होता। वो दिगंबरी साधु होते हैं। उनके लिए क्रियात्मक योग विशेष महत्व नहीं रखता, उनके लिए सकारात्मक योग ज्यादा महत्व रखता है। सकारात्मक योग होता है कि जिसके द्वारा वो अपने मन की ऊर्जा को एकत्र करके उस ऊर्जा को अपने जो है अलग-अलग चक्रों के अंदर स्थापित करके उस ऊर्जा के माध्यम से अपने शरीर के जो है विशुद्ध चक्र, नाड़ी चक्र, इन सब को वह जागृत करता है। और दूसरा क्रियात्मक या क्रिया योग वाले जो साधक होते हैं वो होते हैं कालंबर, जो काले वस्त्र धारण करते हैं, जो मूल रूप में पूर्ण कौलिक कहलाए जाते हैं, अर्थात पूर्ण कौलाचार्य, काली के कुल के बच्चे, जिसमें एक स्त्री और ये पुरुष ये आपस में समावेशन करते हैं। अर्थात जब तक स्त्री दिगंबर स्वरूप में एक पुरुष के सम्मुख आती है तो पुरुष को उसकी शारीरिक संरचना से अधिक उसकी आत्मीय संरचना ज्यादा जो है प्रभावित करती है, अर्थात उसकी देह, उसकी स्वरूप उसको ज्यादा प्रभावित नहीं कर पाता। और दूसरा जो साधक होता है वह कालंबर होता है, अर्थात काले वस्त्र धारण करता है या मृगशाला धारण करता है या फिर लाल वस्त्र धारण करता है। यह अपने आप की सिद्धियों के द्वारा या अपनी सिद्धियों के माध्यम से अपने आप को इतना उच्च बना चुका होता है कि संसारिक सुंदरता और संसारिक जो माया के जो बंधन होते हैं इसको बांध नहीं पाते। तो ये जिस समय ये स्त्री और ये पुरुष आपस में समायोजन अपना करते हैं या आपस में इन दोनों का समायोजन जिस समय होता है, स्त्री का और पुरुष का, तो संसारिक दृष्टिकोण में यह बोला जाएगा कि कोई स्त्री और पुरुष एक गलत कार्य को you know defined कर रहे हैं या कोई अच्छा ऐसा कार्य नहीं कर रहे जो संसारिक दृष्टिकोण से ठीक हो, किंतु तंत्र के अंदर यह सबसे ज्यादा पवित्र कार्य बोला गया क्योंकि इसी के माध्यम से आप भी उत्पन्न हुए हैं, हम भी उत्पन्न हुए हैं, चराचर जगत भी उत्पन्न हुआ है। शिव और शक्ति दोनों का ही समावेशन इसमें होता है। पुरुष शिव रूप हो जाता है, स्त्री प्रकृति रूप हो जाती है, दोनों अपनी शक्तियों को आपस में जोड़ देते हैं। जितनी साधना इसने की है ये अपनी साधना को जोड़ देता है, जितनी तंत्र साधना की शक्तियां इसने प्राप्त की है ये अपनी शक्तियों को जोड़ देता है और दोनों उस संभोग मुद्रा के माध्यम से एक अष्टपदम कमलासन में विद्यमान हो जाते हैं। जिस प्रकार से एक कमल की हज़ारों पंखुड़ियाँ जो होती हैं, वो पंखुड़ियों के अंदर उनकी ऊर्जा एकत्र होती है। उसी प्रकार से इनकी जो शक्ति होती है, इनके चारों तरफ़ एक औरा बना लेती है, एक औरे का काम करती है शक्ति इनके चारों ओर। तो कोई भी नकारात्मक शक्ति इनके अंदर प्रवेश नहीं कर पाती और सकारात्मक शक्ति इनके अंदर से प्रवाहित हो करके इनके चक्रों को जागृत कर देती है, जिससे ये भूत भविष्य वर्तमान काल का अध्ययन कर पाते हैं। अपने शरीर को एक स्थान पर रख करके यह संसार में किसी भी स्थान पर विचरण कर सकते हैं। तंत्र की महाशक्तियों को जो एक स्त्री साधिका ने प्राप्त की है या पुरुष साधक ने प्राप्त की है, ये दोनों आपस में उन शक्तियों को जोड़ देते हैं और उससे एक महाशक्ति को उत्पन्न करते हैं, जो कि इनकी शक्ति से भी ज़्यादा तेजस्मयी और गुणमयी होती है। तो ये जो शक्तियाँ होती हैं, इनका समावेशन जो होता है, इस क्रिया को बोला जाता है क्रिया योग, जिससे संभोग से समाधि तक पहुँचा जाता है। यदि कोई साधक जिसने क्रिया ना की हो, अर्थात तंत्र तपस्या न की हो, हठ योग ना किया हो, और अपने जो है अपने मूल स्वरूप की प्रकृति अर्थात अपने ब्रह्मचर्य का उदाहरण बारह वर्षों तक ना दिया हो, या ऐसी स्त्री जिसने बारह वर्षों तक का ब्रह्मचर्य धारण ना किया हो, इस बारह वर्ष के ब्रह्मचर्य के समय में उसने विशेष सिद्धियाँ प्राप्त ना की हो, वो किसी भी प्रकार से क्रिया योग करने के अधिकारी नहीं है और ना ही उनका क्रिया योग सफल हो सकता है। यह क्रिया योग करने का पूर्ण अधिकार साक्षात भगवान शिव और माँ शक्ति के द्वारा ही नियुक्त है, क्योंकि आपने भी जो है, हमने पहले भी इस चीज को डिफाइन किया है कि माँ शक्ति और भगवान शिव दोनों ही क्रियात्मक और गुणात्मक स्वरूप में आपस में स्वरूप एक है। जब तक पुरुष से प्रकृति नहीं मिलता तब तक तंत्र में कुछ प्राप्ति नहीं होती। तो क्रियात्मक योग हर तंत्र साधक को सीखना अनिवार्य है, जो शक्ति मार्ग से जुड़ा हुआ है। शक्ति की प्रकृति के कुछ अंश यदि उसके अंदर नहीं आएँगे पुरुष के साथ मिलकर के, या पुरुष के अंश यदि किसी प्रकृति शक्ति अर्थात किसी स्त्री में नहीं आएँगे, तो वो दोनों एक दूसरे की प्रकृति को समझ नहीं सकते। ना तो पुरुष अर्थात ना तो पुरुष शक्ति को प्राप्त कर सकता और ना ही शक्ति पुरुष के जो है स्वभाव को जान सकती है। तो इसी प्रकार से दोनों का समावेशन होना बहुत जरूरी है। इसी क्रियात्मक शक्ति को बोला जाता है क्रियात्मक योग और संभोग से समाधि की अवस्था। इस अवस्था को प्राप्त वही कर सकता है जिसने हठ योग की विशेष क्रियाओं को जीवन के अंदर धारण किया हो, मध्य धारण किया हो, गुरु मार्गदर्शन से इस चीज को सीखा हो और गुरु के द्वारा विशेष मंत्रों के आवाहन से शक्तियों का समावेशन शरीर के अलग-अलग अंगों में किया हो, तभी वो इस तंत्र साधना को पूर्ण कर सकता है। इसके द्वारा कुछ भी संभव है।
भूत भविष्य वर्तमान देखना, एक स्थान से दूसरे स्थान पर विचरण करना, किसी के भी शरीर को परिवर्तित करना, बीमारियों को ठीक करना, चराचर जगत की हर सिद्धियों को प्राप्त करना इसके द्वारा संभव है। किंतु एक एक उच्च गुणात्मक स्वरूप की सहचारिणी, एक गुणात्मक स्वरूप की जो सहचारिका आपके साथ होनी अनिवार्य है, तो ये आपकी विशेष जो है होती है कि आपको इस प्रकार की साधिका का आपको जो है खोजन करना चाहिए, तभी आपको सफलता मिल सकती है। जो साधक कौल मार्ग के अंदर तंत्र साधना या तंत्र तपस्या को सीखना चाहते हैं, वो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करें, हमें डायरेक्ट कॉल ना करें। और हमें इस शनिवार को आप महाकुंभ पर मिल सकते हैं। सिंदूर अभी भी जो है प्राप्त हो जाएगा आपको, तो सिंदूर प्राप्त करने वाले वो अपने एप्लीकेशन फॉर्म को भर के, उसकी फीस को भर करके आप सिंदूर को भी प्राप्त कर सकते हैं। बेसिक ग्रुप्स फिर से स्टार्ट हो सके हो, हो चुके हैं, आप फिर से बेसिक ग्रुप से अपने आप को जोड़ सकते हैं। और चौकी पर आ करके आप शनिवार और मंगलवार को दरबार लगता है, आप दीक्षा को भी प्राप्त कर सकते हैं। आदेश, जय श्री महाकाल, जय महाकाल।